कि सभी लोगों को जे मातादी राधे राधे ब्रहसत्वार का दिने विश्ण भगवान की जे आज में आप लोगों को दिपावली की महत्म की बारे में बताऊंगी दिपावली का क्या महत्म है महत्म महत्म दिपावली का क्या है जब भगवान जब भगवान विश्णु ने बावन रूप धारण करके राजा बली के राजा बली को आताल भेज आताल भेजा तब देवता इंद्र प्रिशन होकर भी प्रिशन होकर घी का दिया जलाकर दिपावली मनाई राजा बली को जब भगवान विश्णु पताल लोग में भेज दिये तब दियोता ने घी का दिपक जलाकर दिपावली मनाई इसी तरह समुद्र मन्थन करते समय लच्छिमी की लच्छिमी जी प्रकट हुई थी और विश्णु भगवान को अपना पती बनाया था जब समुद्र मन्थन हुआ था लच्छिमी जी प्रकट हुई विश्णु भगवान को अपना पती माना तब दिपावली पती बनाया था तब भगवान राम दिपावली मनाई गई थी तब भगवान श्री राम लंका में बिजय पाया था लंका में बिजय पाया तब उसके बाद दीप दिवाली देव दिवाली मनाई गई इन दिन महारिशी दयानन सरश्वती जी को स्वर्ग का अधिकार मिला था महारिशी श्रश्वती को स्वर्ग पर अधिकार मिला था यह समस्त देवताओं ने श्रग भी गी का डीपक जलाकर तिवाली मनाली कितना बड़ा पर्ग है भगवान राम के बिजय पे, सीता के लच्छमी जी के प्रकट पे, रिशी के बिजय पे, रिशी के भक्ती पे, सब पे देव दिवाली मनाई जाती, दिया जलाई जाती, घी कदिया, हर उक्पुच उसमें घी कदिया जलाना अवसुप होता है दिपाउली आप लोग भी अच्छेस मनाई है, सभी लोगों को दिपाउली की हार्तिक शुप कामना बदाई, खुशियों शिर लच्छमी महारानी आप लोगों का घर भर है, आप लोग जरूर देखिए, कमेंट करके बताईए, जै लच्छमी महिया की, जै भवान विश्नों की, जै कातिक महात्यम की, जै सभी को जै रादे रादे, अगली वीडियो हम फिर डाउनलोड खरेंगे, जै गुबर्धन पूजा की, जै जरूर आप लोग देखना, सभी को रादे रादे,